दोस्तों, आजकल बिजनेस करना तो हर कोई चाहता है, लेकिन अपनी पूंजी को मुनाफे में बदलने का आइडिया सबके पास नहीं होता। कम लागत वाले काम या बिजनेस की बात आती है तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि इसमें मुनाफा भी कम होगा। यह बात एक हद तक सच भी है, लेकिन आप छोटी शुरुआत करके ही इन कामों को बहुत बड़ा बना सकते हैं। हमारे आसपास ऐसे ही कई बिजनेस आइडिया है जिसे करके आप आसानी से करोड़ों रुपये कमा सकते हैं। तो आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में पच्चीस ऐसे बिजनेस आइडिया के बारे में जिसे आप शुरू करके अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं और अमीर बन सकते हैं। नंबर वन, पॉपकॉर्न बनाने का बिजनेस। दोस्तों, अगर आप गांव में रहते हैं तो पॉपकॉर्न का बिजनेस आप बहुत ही आसानी से शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जरूरत होती है मक्के की, जो आप बहुत आसानी से अपने खेत में उगा सकते हैं या आप कहीं से इसे खरीद सकते हैं। इसके बाद आप चाहे तो भट्ठी जलाकर या फिर पॉपकॉर्न मेकिंग मशीन से भी आप पॉपकॉर्न बना सकते हैं और इसे बेचकर आप अच्छा खासा पैसे कमा सकते हैं। Number two, blogging. दोस्तों, ब्लॉगिंग ऑनलाइन काम करके पैसा कमाने का सबसे बेहतरीन जरिया साबित हो सकता है। यह काम कोई भी शुरू कर सकता है। इसमें जरूरत है तो मात्र आपके पढ़े लिखे होने की। ब्लॉगिंग कोई युवा अपनी पढ़ाई के साथ साथ भी कर सकता है और घर बैठे पैसे कमाने के साथ साथ घर के काम भी कर सकता है। नंबर थ्री, सजावट का काम। दोस्तों, अगर आप भी थोड़ी सी क्रिएटिव है तो यह बिजनेस आइडिया आपके लिए बेस्ट है, जो आजकल बहुत ही ज्यादा डिमांड में है। इस बिजनेस की खास बात यह है कि इसमें आपको ज्यादा पैसे लगाने की जरूरत नहीं है। बस आपको अपने दिमाग का प्रयोग करके अपने कस्टमर को अपने डेकोरेशन से खुश करना होगा। डेकोरेशन का काम सीखना भी काफी आसान है। आप यूट्यूब से वीडियो देखकर आसानी से सीख सकते हैं। सजावट कई प्रकार की जगहों की हो सकती है, जैसे घर, ऑफिस, स्कूल, शादी समारोह इत्यादि में आप सजावट का काम करके अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। नंबर फोर, ट्यूशन पढ़ाने का बिजनेस। दोस्तों, अगर आप अच्छे खासे पढ़े लिखे हैं और एक छात्र हैं तो एक छात्र के लिए यह सबसे अच्छा पैसे कमाने का जरिया है। यह काम आप अपनी पढ़ाई के साथ साथ शुरू कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसे कमा सकते हैं। ट्यूशन पढ़ाने का काम आप छोटे बच्चे से शुरू करें ताकि आपके अंदर का झिझक भी निकल जाए और आप इस काम में माहिर हो जाए। इसके बाद आप धीरे धीरे अपनी काबिलियत के अनुसार अपने स्टूडेंट को बढ़ा सकते हैं। नंबर फाइव, पुराना सामान खरीदने एवं बेचने का व्यवसाय। दोस्तों, पुराना सामान खरीदने एवं बेचने का व्यवसाय अब काफी ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि बदलते दौर के साथ लोगों को अपनी लाइफ स्टाइल बदलने का शौक अब कुछ ज्यादा ही देखने को मिल रहा है। आप देखते होंगे कि पहले की तुलना में अब लोगों के घर में पहले से कहीं ज्यादा कबाड़ या पुराना सामान होता है, जिसका मुख्य कारण है उसके लाइफ स्टाइल में बदलाव। आप यह कबाड़ बेहद सस्ते दामों में खरीद सकते हैं, फिर आप इसे बड़े तौर पर रिसाइकिल सेंटर में बेचकर अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं या ऑनलाइन OLX और क्विकर जैसी वेबसाइट पर बेचकर मुनाफा कमा सकते हैं। यह एक बेहतरीन बिजनेस आइडिया है जिससे बहुत से लोग खूब पैसा कमाते हैं। नंबर सिक्स, मुर्गी पालन का व्यवसाय। दोस्तों, मुर्गी का अंडा खाना सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। यह तो आपने भी सुना होगा कि संडे हो या मंडे, रोज खाओ अंडे। अगर आप भी कोई बिजनेस करने की सोच रहे हैं तो मुर्गी पालन का काम जरूर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज्यादा लागत नहीं लगती है। इसमें मात्र आपको अच्छी प्रजातियों की मुर्गी और उनके चारे की व्यवस्था करनी होगी। इसके बाद आप इसे बेचकर लगभग महीने के पचास हजार तक मुनाफा कमा सकते हैं। नंबर सेवन, आइसक्रीम बनाने का बिजनेस। दोस्तों, कम लागत में अधिक मुनाफा कमाने की सोच रहे हैं तो आइसक्रीम बनाने का काम आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप आइसक्रीम बनाने के व्यवसाय शुरुआत वहीं से करें जहां बच्चों की अधिक संख्या हो, क्योंकि आइसक्रीम बच्चों के लिए बहुत ही बड़ा आकर्षक का केंद्र होता है। इस काम के लिए आपको लगभग बीस से तीस हजार का इन्वेस्टमेंट करना होगा और साथ ही साथ कुछ लोगों की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद अगर आपका व्यवसाय चल जाता है तो आप अपने घर से ही अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। नंबर एट, पेपर प्लेट और कप बनाने का बिजनेस। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि सरकार ने प्लास्टिक निर्मित चीजों पर बैन लगा दी है, तो ऐसे में पेपर और कप प्लेट बनाने का बिजनेस आपके लिए एक सुनहरा मौका हो सकता है, क्योंकि आजकल शादी विवाह के कार्यक्रम से लेकर ऑफिस और चाय की दुकान पर भी डिस्पोजल कप प्लेट इस्तेमाल होती है। यह एक तेजी से ग्रो करने वाली बिजनेस आइडिया है। इसे आप करके आसानी से लाखों रुपए महीने कमा सकते हैं। नंबर नाइन, पेंटिंग का काम। दोस्तों, लोग हमेशा त्योहारों में और शादियों में अपने घर को पेंट करवाते रहते हैं। खासकर दिवाली के समय लगभग सभी लोग अपना घर पेंट करवाते हैं, जो आपके इस बिजनेस के लिए प्लस पॉइंट बन जाता है। इस बिजनेस के लिए आपको कुछ हेल्पर्स की जरूरत पड़ेगी, जिसके बाद आप घरों की तथा बिल्डिंग की पेंटिंग करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। नंबर टेन, सैलून बिजनेस। दोस्तों, यदि आप बाल काटना जानते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप कहीं पर भी हेयर सैलून की शॉप खोलकर पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि लोग तो हर जगह रहते हैं और बालों का बढ़ना तो साधारण है। इसके लिए आपको थोड़ी इन्वेस्टमेंट की जरूरत होगी, पर यह एक अच्छा बिजनेस आइडिया है। नंबर इलेवन, सिलाई कढ़ाई का बिजनेस। दोस्तों, आजकल हर कोई अच्छे और सुंदर कपड़े पहनना चाहता है, खासकर औरतों को कढ़ाई वाले कपड़े काफी पसंद होते हैं। इसके लिए कपड़े सिलने और कढ़ाई करने का व्यवसाय आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है, खासकर उन हुनरमंद महिलाओं के लिए जो काम की तलाश में है। यह बिजनेस उनके लिए बहुत अच्छा है जो बैठे बैठे पैसा कमाना चाहते हैं। नंबर ट्वेल्व, ब्रेड बनाने का बिजनेस। दोस्तों, इस काम की शुरुआत अपने घर से भी कर सकते हैं। आजकल ब्रेड खाने वाले लोगों की गिनती बढ़ती जा रही है, क्योंकि यह सबसे कम समय में तैयार होने वाला ब्रेकफास्ट है। ब्रेड बनाने का बिजनेस आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है, जिससे आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। नंबर थर्टीन, दवा की दुकान। दोस्तों, मेडिकल स्टोर यानी दवा की दुकान यह एक ऐसा बिजनेस है जो कभी बंद नहीं हो सकता। कभी-कभी लोग डॉक्टर के पास जाने से पहले एक बार मेडिकल स्टोर से दवा लेकर खाते हैं। इसके अलावा दवाई एक ऐसी चीज़ है जिसके बिना मनुष्य का जीवन संभव ही नहीं है। यह बिजनेस आपको अच्छा खासा मुनाफा दे सकता है। Number fourteen, animal feeds business. दोस्तों, एनिमल फीड को आप जानवरों का खाना कह सकते हैं, जो कि अधिकांश डेयरी या पोल्ट्री फार्म वाले इस्तेमाल करते हैं, जो आपके लिए एक अच्छा विकल्प प्रदान करती है। अगर आप ऐसे क्षेत्र से संबंध रखते हैं जहां मुर्गी पालन और डेयरी का काम होता है, तो यह आपके लिए एक अच्छा विकल्प है। नंबर फिफ्टीन, मछली पालन का बिजनेस। दोस्तों, अगर आप गांव में रहते हैं और आपके पास एक छोटा सा तालाब है तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप मछली पालन का बिजनेस कर सकते हैं, क्योंकि सरकार भी इसके लिए लोगों को प्रोत्साहित कर रही है और मछली पालन के लिए आपको बैंक से लोन भी मिल जाएगा। तो ऐसे में यह आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प बन सकता है। Number sixteen, dairy farm. दोस्तों, अगर आप गांव में रहते हैं तो आपके लिए यह बहुत ही अच्छा बिजनेस साबित हो सकता है। इसमें आप अपने घर में रहकर अपने पशुओं से निकलने वाले दूध को बेचकर पैसा कमा सकते हैं। दूध में कैल्शियम मल्टीविटामिन पाया जाता है, इसलिए दूध हर कोई इस्तेमाल करता है। इसलिए डेयरी फार्म खोलकर आप अच्छा खासा पैसे कमा सकते हैं। नंबर सेवनटीन, मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान। दोस्तों, अगर आपके पास टेक्निकल हुनर है तो आपके लिए यह काम सबसे बेस्ट है।
आज के दौर में मोबाइल फ़ोन्स की मांग काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। उसी प्रकार से मोबाइल रिपेयर करने वालों की भी मांग बढ़ती जा रही है। तो फिर आप आराम से मोबाइल रिपेयर करने का शॉप खोल सकते हैं और अपने हुनर की मदद से अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। आप इसके लिए कोई कोर्स भी कर सकते हैं। Number 18, beauty parlour. दोस्तों, फैशन के इस दौर में सभी को अच्छा दिखने का शौक होता है, इसलिए ब्यूटी पार्लर काफ़ी ट्रेंडिंग और प्रॉफिटेबल बिजनेस बन गया है। अगर आप एक महिला है और कार्य की तलाश में हैं तो यह आपके लिए एक बेहतरीन बिजनेस आइडिया है जो बहुत ही कम पूंजी के साथ शुरू किया जा सकता है और आप इसे अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। Number 19, tiffin services. दोस्तों, आजकल लोग अपने ऑफिस के काम में इतना व्यस्त होते हैं कि उनके पास समय ही नहीं होता है कि वह अपने घर जाकर या कहीं बाहर जाकर भोजन करें। जैसे जैसे लोगों की व्यवस्था बढ़ रही है वैसे वैसे ही होम कैंटीन की मांग भी बढ़ रही है। आप इस बिजनेस में भी अपने घर से ही अच्छी खासी आमदनी कर सकते हैं। Number 20, डीजे साउंड। दोस्तों, डीजे साउंड सर्विस आजकल बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। जब भी कोई पार्टी या बारात आदि होता है तो लोग अपने मनोरंजन के लिए डीजे मंगवाते हैं। ऐसे में यह आपके लिए एक अच्छा बिजनेस हो सकता है जिससे आप अच्छा पैसे कमा सकते हैं। डीजे का काम शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको उसके उपकरण खरीदने होंगे, जिसके बाद आप 2 से 3 व्यक्ति की मदद से आराम से अपने डीजे बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। Number 21, event management. दोस्तों, इवेंट मैनेजिंग का काम भी आज के समय में एक बहुत ही अच्छा बिजनेस है। आजकल लगभग लोग शादी, जन्मदिन तथा छोटे बड़े मौके पर इवेंट ऑर्गेनाइज करते ही रहते हैं। ऐसे लोगों को इवेंट का सारा काम खुद ही करना पड़ता है, जिसके कारण वह इसकी व्यवस्था को अच्छे से संभाल नहीं पाते हैं। ऐसे में वह कोई ऐसा व्यक्ति खोजते हैं जो उनके लिए मैनेजमेंट का काम कर दे। यदि आप यह करना चाहते हैं तो आपको कुछ वर्कर्स अपने पास रखने होंगे और काम करवाना होगा, जिससे आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। नंबर 22, अचार एवं पापड़ का बिजनेस। दोस्तों, आजकल अचार और पापड़ बनाने का बिजनेस बहुत ही प्रसिद्ध है। खासकर यह औरतों के लिए बहुत ही अच्छा बिजनेस है। हर शहर, कस्बे और गांव में यह बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। इसकी शुरुआत आप दस हज़ार के अंदर आराम से कर सकते हैं। यदि आपके पास पैसे नहीं है तो आप इस काम को शुरू करने के लिए आराम से बैंक से लोन ले सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी अनुभवी डिस्ट्रीब्यूटर से बात करनी होगी, जिसके द्वारा आपका पापड़ पूरे शहर की दुकानों पर बेचा जाए। नंबर 23, वाहन धोने का बिजनेस। दोस्तों, वाहन धोना एक बहुत ही अच्छा और सरल व्यवसाय है। इस बिजनेस की शुरुआत करने के लिए बस आपको सफाई की मशीन खरीदना होगा। आजकल जिनके भी पास गाड़ी है वो दुकान पर ही साफ करवाते हैं, जिसकी मदद से आप एक दिन में अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। नंबर 24, बागानी या गार्डनिंग का बिजनेस। दोस्तों, अगर आप एक प्राकृतिक से प्रेम करने वाले व्यक्ति हैं तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है। बागवानी या नर्सरी में कई प्रकार के पौधे व फूल लगाए जा सकते हैं, जिसके बाद आप उन्हें बेचकर अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। यह आपको सिर्फ पैसे ही नहीं देगा, बल्कि उनके साथ साथ आपको शांति भी प्रदान करेगा और प्रकृति की सुरक्षा के लिए यह आपका छोटा सा कदम भी होगा। नंबर 24, मशरूम का बिजनेस। दोस्तों, ज़्यादातर लोग मशरूम खाना पसंद करते हैं। मशरूम में भरपूर मात्रा में विटामिन मौजूद रहते हैं। मशरूम का बिजनेस आप चाहे तो एक रूम से स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। उसके बाद आप चाहे तो बड़े पैमाने पर पैकिंग करके अपना मशरूम बाजारों में पहुंचा सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आज के इस वीडियो में बताए गए 25 बिजनेस आइडिया आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।